हेलो स्टूडेंट्स, इस video में मैं आपको बताने जा रहा हूँ बताने जा रहा हूँ Ncert गणित प्रश्नावली 3.4 के प्रश्न क्रमांक दूसरा का तीसरा क्वेश्चन। इससे पीछे जितने भी क्वेश्चन हैं उन सभी को मैं सॉल्व कर चुका हूँ और यह क्वेश्चन मैं सॉल्व करने जा रहा हूँ। देखो, ये बहुत आसान क्वेश्चन है। ज़रा सबसे पहले इसको हम पढ़ लेते हैं, उसके बाद मैं आपको समझाने की पूरी कोशिश करता हूँ। क्वेश्चन दिया गया है कि दो अंकों की संख्या के अंकों का योग नौ है। अब दो अंकों की संख्या के अंकों का योग नौ है, इस संख्या का नौ गुना संख्या के पलट पटल पलटने से बनी संख्या का दो गुना है, वह संख्या ज्ञात करना है। आपको किसी भी स्थिति में आपको क्या ज्ञात करना है, तो भैया संख्या ज्ञात करना है, ठीक है। तो यहाँ कहता है कि दो अंकों की संख्या, दो अंकों की संख्या के अंकों का योग नौ दे रखा है, ये कंडीशन यहाँ से एक समीकरण बन जाएगा। तो यहाँ पे पहले हम मानेंगे कि माना माना इकाई अंक, क्योंकि दो अंक है तो इकाई अंक मैंने मान लिया x, और दहाई अंक मानेंगे, फिर दहाई अंक मान लिया मैंने y, ठीक है। तो माना इकाई अंक x और दहाई अंक क्या माना मैंने y, okay. तो ये मैंने मान लिया। अब हम क्या करेंगे, दोनों को ऐड करेंगे, क्योंकि अंकों का योग कहता है नौ, तो हम लिखेंगे क्या, जैसे कि इकाई अंक क्या है हमारे पास, तो x है, तो हम लिखेंगे x प्लस दहाई अंक क्या है y, तो हम लिखेंगे y और बराबर में नौ। यहाँ से समीकरण एक निकल गया, ठीक है, क्योंकि इस कंडीशन के अकॉर्डिंग दो अंक है, यहाँ दो अंक, एक इकाई और एक दहाई, दोनों को ऐड करें तो यहाँ पे नौ आता है, ये समीकरण एक आया, ठीक है। तो अब यहाँ से लिखेंगे तो हाँ, संख्या का नौ गुना संख्या के पलटने से बनी संख्या का दो गुना है, वह संख्या ज्ञात कीजिए। बस आपको कुछ नहीं करना है, इसको अभी छोड़ देना है। अब हमें संख्या ज्ञात करना है, तो संख्या बराबर क्या होता है, संख्या बराबर एक फॉर्मूला आता है, तो हम यहाँ पे लिख देते हैं कि संख्या बराबर, संख्या बराबर क्या आता है फॉर्मूला, वो आता है आ, संख्या बराबर जो फॉर्मूला आता है मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये देखो संख्या बराबर क्या, दस गुने दहाई और प्लस में इकाई, ये हमारे पास क्या आता है इसका फॉर्मूला, दस गुने दहाई प्लस में इकाई। तो हम यहाँ पे लिखते हैं दस गुने दहाई, तो दहाई हमारे पास क्या है y है, तो हम लिखेंगे y, ठीक है, दस गुने दहाई, तो हम यहाँ पे y लिख दें, और प्लस में क्या है इकाई, तो इकाई अंक क्या है हमारे पास x, तो हम लिखें x, तो संख्या बराबर हमारे पास ये आ गया, ठीक है। तो ये हमारे पास संख्या आ गया। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, समीकरण प्रदर्शित करेंगे। कैसे निकालेंगे देखो, अब गौर से देखना, यहाँ पे ऐसा नहीं कि कंफ्यूज हो जाना, ठीक है। अब कहता है, अब देखो, अब कुछ नहीं करना है, सिंपल सी बात है, समीकरण यहाँ से बनाना है।
ऊपर से हम पढ़ते हैं कि दो अंकों की संख्या के अंकों का योग नौ है, यहाँ से एक समीकरण बना, लेकिन कहता है इस संख्या का नौ गुना, भैया कौन सी संख्या, तो मैंने संख्या जो निकाला ये, इस संख्या का कहता है नौ गुना, तो हम यहाँ पे लिखते हैं दस वाई प्लस में एक्स, तो इस संख्या का लो भाई नौ गुना मैंने कर दिया, इस संख्या का नौ गुना हो गया, ठीक है, नौ गुना। तो कहता है संख्या के अंकों को पलटने से बनी संख्या का दो गुना है, तो ये जो संख्या है इस संख्या का अंक पलट दो, यहाँ जो दस वाई है तो ये हो जाएगा दस एक्स और प्लस में जहाँ पे एक्स है वहाँ पे हो जाएगा वाई, अंक पलट गया। तो जो अंक पलटता है उस संख्या का क्या गुना है, दो गुना है, ठीक है, दो गुना है, तो वह संख्या ज्ञात कर लेना है। चलो हम संख्या ज्ञात कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने लिख दिया दो गुना। अब यहाँ से एक समीकरण निकल जाएगा। पहले हम क्या करेंगे, सभी में हम मल्टीप्लाई कर देंगे, नब्बे एक्स हो जाएगा और नब्बे वाई प्लस की नौ ढाई नब्बे वाई प्लस में ये हो जाएगा नौ एक्स बराबर में ये क्या हो जाएगा दस गुना बीस एक्स और प्लस में ये हो जाएगा कितना टू वाई, राइट, ये हमारे पास प्राप्त हो जाएगा। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, बहुत आसान है, एक्स वाले को एक साइड, विदाउट एक्स वाले को एक साइड, सबको इधर खींच लो, नहीं होता है तो नब्बे वाई, ठीक है, प्लस में नौ एक्स, ये प्लस का है, पक्षांतर करेंगे तो माइनस का बीस एक्स, प्लस का टू वाई पक्षांतर करेंगे तो माइनस का टू वाई, बराबर में क्या बचेगा, जीरो बचेगा। तो घटा करके देखो, अगर हम नौ एक्स है और यहाँ क्या है माइनस के बीस एक्स है, तो नौ एक्स में से अगर हम बीस एक्स को घटाएंगे तो कितना बचेगा, तो माइनस का बच जाएगा, या फिर हाँ चलो रख लिख, लिख लो, माइनस का ग्यारह एक्स बचेगा, है कि नहीं, बच गया। अब प्लस के नब्बे वाई में से घटेगा दो वाई, तो कितना बचेगा अट्ठासी वाई बराबर में जीरो। यहाँ पे कॉमन ले लो, माइनस का अगर ग्यारह कॉमन ले लेते हैं तो इधर क्या बचेगा, एक्स बचेगा। अब माइनस प्लस माइनस ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, आठ बचेगा, ठीक है, और वो भी वाई के रूप में, बराबर में जीरो। जीरो से देखो माइनस का ग्यारह है, पक्षांतर गुना है, पक्षांतर करें तो बट्टा में जाएगा, जीरो से माइनस ग्यारह कट जाएगा, तो हमारे पास क्या बचेगा एक्स माइनस के आठ वाई बराबर में जीरो। ये समीकरण दो, इसको लिख लो। समीकरण एक और समीकरण दो से हमें एक्स और वाई का वैल्यू निकाल लेंगे तो संख्या भी हम निकाल सकते हैं बहुत आसानी से। तो हम यहाँ पे इस साइड हम बनाते हैं समीकरण एक तथा समीकरण दो से, ठीक है। यहाँ पे लिखते हैं समीकरण एक तथा समीकरण दो से, दो से, ठीक है। तो समीकरण एक हमारे पास ये है x है ना, माई एक्स प्लस के वाई बराबर में नौ, और समीकरण दो हमारे पास है एक्स माइनस के आठ वाई बराबर में जीरो, ठीक है। ये समीकरण एक है और ये समीकरण दो है, ठीक है। अब यहाँ से हम किसी एक का मान निकाल लेंगे, ठीक है। तो x का मान निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे लिखना पड़ेगा घटाने पर, घटाने पर ये विलोपन विधि से हम हल कर रहे हैं, घटाने पर, घटाने पर लिखे तो क्या करना, देखो ये प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस है तो ये प्लस हो जाएगा, ठीक है। और जीरो माइनस प्लस से कोई लेना देना है नहीं, तो माइनस प्लस ये आपस में कट जाएगा, प्लस आठ वाई प्लस के वाई तो कितना हो जाएगा प्लस के नौ वाई, और बराबर में इधर क्या हो जाएगा नौ, नौ से नौ कट जाएगा एक मरतबे, ठीक है। तो y की वैल्यू जो आ गई एक, ठीक है, यानी y की वैल्यू एक आ गई। अब y का मान हम समीकरण एक या दो किसी में भी रख देंगे, हमारा x का मान निकल जाएगा। तो हम यहाँ पे लिखते हैं y का मान, ठीक है, समीकरण एक में रखने पर, ठीक है, समीकरण एक में रखने पर, रखने पर लो, तो समीकरण एक हमारे पास क्या है, x प्लस के y बराबर नौ, तो हम लिखते हैं x और प्लस के y, y के जगह पे वन लिखते हैं और बराबर में नौ, तो x बराबर क्या हो जाएगा नौ है तो नौ प्लस का एक है, पक्षांतर करेंगे तो माइनस का एक, तो हमारे पास क्या प्राप्त हो जाएगा x बराबर में नौ में से गया तो आठ, तो हमारे पास आठ प्राप्त हो गया। x की वैल्यू आठ आई और y की वैल्यू नौ, तो हमने जो लिखा था तो संख्या बराबर है ना, संख्या यही ना पूछ रहा है, संख्या बराबर फॉर्मूला क्या होता है, जो मैंने लिखा था वो लिखा था कि दस वाई प्लस में एक्स, यही ना आया था संख्या बराबर। अब इसी में पुट करेंगे दस और गुने में y की वैल्यू कितना है, y की वैल्यू वन तो वन लिखेंगे, आप प्लस में x की वैल्यू कितना आठ है तो आठ लिखेंगे, दस से एक में गुना करेंगे दस और आठ है, दोनों को जोड़ेंगे तो अट्ठारह, तो हमारे पास संख्या आ गया अट्ठारह। ये हमारे पास आंसर प्राप्त हो गया। कैसे नोट करना है वो मैं आपको बता देता हूँ, देख लो ऊपर से ये इस तरीके से नोट कर लेना है आपको, वीडियो पॉज करके देख सकते हो। आई होप कि ये क्वेश्चन आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आया तो लाइक करना एंड दोस्तों को भी शेयर करना। धन्यवाद दोस्तों।